स्टार्ट करते हैं Paulitie और Paulitie में हम लोगोंने last lecture में Paulitie का part 1, union and its territory को समझा था और उसमें हमने एक से लेकर के चार तक के जो articles हैं उनके बारे में पढ़ा था उसका हम थोड़ा सा quick revision करेंगे और उसके बाद जो बचा हुआ part है इसमें story है उसको हम complete करेंगे ठीक है? पार्ट वन है पार्ट वन उसमें एक से लेकर के कितने आर्टिकल है चार तर और आर्टिकल वन में हमने देखा था कहा जाता है कि जो भारत है इंडिया is a union of state तो हमें एक वर्डिंग याद रखने है इसमें क्या यूनियान union मतलब sun दूसरा में क्या कहा था कि parliament के पास power है वो किसी भी foreign land को इंडिया में मिला सकती है इसका example था सिक्किम ठीक है foreign land तीसरे आर्टिकल में कहा गया कि parliament के पास power है कि वो भारत के अंदर किसी भी राज में तोड़ पोड़ कर सकती है उसका नाम चेंज कर सकती है नेम चेंज और टेरोटोरी टेरी को लिमिट कर सकती है ठीक है उसके बाद आर्टिकल 4 में कहा था कि जब भी पार्लामेंट आर्टिकल 2 और आर्टिकल 3 का इस्तेमाल करेगी तो उसे सिर्फ सिंपल मेजोरोटी कि जब परेगी पार्लामेंट में बिल को पास कराने के लिए प्रेसिडेंट इस बिल को डेनाय नहीं कर सकते हैं रिजेक्ट नहीं कर सकते हैं ठीक है यह इसमें कहा गया था तो जितने भी बेसिक बात थी पार्ट वन क्यों हमने डिसकस कर ले थी लास्ट टाँम मैंने कहा था कि जो हमारा देश आज के वक्त में जैसा दीखता है वैसा हमारे आजादी के बाद नहीं था जैसे आज के वक्त हम जो द्र leaf pazpod में बेसिस पर divided है माहाराष्रा में ूहिद की संख्या का थिक detix happen साउथ में देखें तो इंग्लिस, कन्न, तमिल, तेलगू, मल्यालाम बोलने वालों की संख्या है तो भासा के आधार पर आज हमारे देश का क्या है विभाजन हुआ हुआ है लेकिन लेकिन जब हमारा देश आजाद हुआ था अर्यू गेटिंग माई पॉइंट यानि राज रजवाडे यहं रा करते थे राजवा करता था यहां पर हैदराबाद में, मैसूर हो जाए उसके बार बलूचिस्तान और में थे और बाकि ? एलौवाला किस के अंडर में थे प्रिटिसर्स के अंडर में थे, अब देखो, यहाँ पर हम दो कटेगरी में इसको डिवाइड कर रहे हैं, लेकिन जब देश आजाद हुआ, तब इस देश मतलब कि पूरे भारत को चार कटेगरी में डिवाइड किया गया था, ठीक है, किसमें किसमें, चार कटेगरी में, उसमें देखो, A स्टेट, B स्टेट, C स्टेट, और D स्टेट, ठीक है, A, B, C, D, इस तरीके से डिवाइड किया गया था, A स्टेट में किसे रखा गया था, तो जितने भी ब्रिटिस प्रोवियन्स थे, जो पिंक वाला दिखाई दे रहा है, ब्रिटिस प्रोवियन्स उनको रखा गया था, जहां जहां पर बिटिस का राज हुआ करता था उसे ए लिस्ट या ए स्टेट में रख दिया गया था बी में जितने भी राजे रजवाले थे फ्रिंसली फ्रिंसली स्टेट को बी में रखा गया था सी में कमिश्णरी स्टेट कमिश्णरी अब समझाता हूं कमिश्णरी क्या होता है कमिश्णरी स्टेट जितने भी बड़े सहर थे ठीक है जैसे कि मालो महाराष्ट्रा है महाराष्ट्रा के हम कहेंगे कि सबसे बड़ा सहर कौन सा हो जाएगा तो मुंबई है ना जितने भी एक अबजा था किसका British का, तो C state में उन बड़े सेरों को रखा गया था. और D state में किसे रखा गया था? तो Union Territory को..ठीक है? अब देखो A में कौनगौन से state थे, उसको याद करने की जरूत में ही, ना B में, ना C में, ना D में फिर भी अगर कभी मन करें कि अच्छा कौन-कौन थे तो यहां पर मैंने लिस्ट लगाया हुआ है जैसे पार्ट A में कुल 9 स्टेट आते थे पार्ट B में अगर देखा जाए पार्ट B में तो यहां पर देख लो इसमें लगभग 10 स्टेट के आसपास थे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठी है ठीक है इसमें आठी है आठी स्टेट है और पार्ट C में अगर देखा जाए तो सायद इसमें 10 थे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस इसमें 10 आते थे और पार्ट D में कहें तो हमारा क्या आता था तो हम खली ये नंबर अगर याद रखना रहेगा तो रख लेना A B C और D A में कितने 9 इसमें 8 इसमें 10 और इसमें 1 इतने स्टेट हुआ करते थे हमारे आजादी के बाद जब हमें आजादी मिली लेकिन आजादी के अगर हम थोड़ा पहले जाए तो हमारा भारत अफगानिस्तान से लेकर के मियानमार तक फैला हुआ था ठीक है कहा से कहा तक अफगानिस्तान से मियानमार तक फैला हुआ था इस अफगानिस्तान को हम जो है 1893 में अलग कर दिया गया ब्रिटिस अर्ष ने कब अलग कर दिया 1893, 1893, 1893 में भारत से अफगानिस्तान को अलग कर दिया गया था, क्यों? क्योंकि अफगानिस्तान में इतने पहाड भरे हुए हैं, ना उपजाओ जमीन हैं, और ना ही वहाँ पर, वहाँ पर कुछ आराम से खेती किया जा सकता है, ठीक है? तो पहाडी इलाका होने की वज़े से, खेती लायक लैंड ना होने की वज़े से, अंग्रेजों नों इसे भारत से अलग कर दिया था, क्योंकि उनके लिए उतना वो बेनिफिसियल था नहीं, अफगानिस्तान में जो भी गया है, उहार के आया है, इसलिए अफगानिस्तान को graveyard of the empire कहा जाता है, graveyard of the empire, ठीक है, अफगानिस्तान को क्या कहा जाता है, graveyard of the empire, empire बत्त tut सामराज, सामराज्यों का कबरिस्तान करते हैं, अफगानिस्तान को भारत से कब अलग किया गया, 1893 में, और इसके बीच में जो रेखा बनाएगी उसे कहा गया, duran the line दूरंड लाइन तो पूछेगा कि आज के समय दूरंड लाइन किन दो देशों के बीच में है अफगानिस्तान और पाकिस्तान अफगानिस्तान और पाकिस्तान ठीक है उसके बाद भारत से इस म्यानमार को भी अलग कर दिया गया कब 1935 इंडिया एक्ट 1935 में म्यानमार को किसे अलग कर दिया गया भारत से म्यानमार को भारत से अलग कर दिया गया उसके बाद 1947 में भारत से पाकिस्तान को अलग कर दिया गया 1947 में 1947 में पाकिस्तान दो जगह था एक East Pakistan और एक West Pakistan East Pakistan और West Pakistan जब इसे अलग किया गया था 1947 में तो इसको भी और इसको भी Red Cliff Line कहा जाता था Red Cliff Line ठीक है? इंडिया और पाकिस्तान के भी इसका जो बॉर्डर है उसे क्या कहा जाता था? अभी भी देखो अभी भी जो इंडिया पाकिस्तान और इंडिया का बॉर्डर है Red Cliff Line लेकिन 1971 में 1971 में जब बांगला देश मतलब कि East Pakistan को बांगला देश बनाया गया भारत के दिरिए तब इस लाइन को कहा गया Zero Line Zero Line Zero Line Zero Line इतना क्लियर हुआ? बताओ East Pakistan को बांगला देश कब बनाया गया? 1971 में 1971 में ये आजाद हो चुका था West Pakistan से लेकिन West Pakistan ने इसे 1972 में जा करके परमिसन दी ठीक है आप बांगला देश के फर्म में रह सकते हो ठीक है? मैं आनमार को भारत से कबालक किया गया? 1935 में दूरंड लाइन कब खिची गई? दूरंड लाइन I am talking about दूरंड लाइन 1893 दूरंड लाइन किंदो देशों के बीच में है? अफगानिस्तान और पाकिस्तान रेड क्लिफ लाइन किंदो देशों के बीच में है? पाकिस्तान और इंडिया जीरो लाइन किसे कहते हैं बांगला देश के बॉर्डर को बांगला देश के बॉर्डर को ठीक है इतना पिक्चर क्लियर हुआ अब देखो जब यह हमारा देश आजाद हुआ ठीक है जब यह हमारा देश आजाद हुआ तब आजादी के बाद आजादी के बाद कुल हमारे पास 552 से अधिक प्रिंसली स्टेट बचे हुए थे ठीक है मतलब राजे रजवाडे और ये ब्रिटिसर्स के द्वारा जो छोड़े गए थे ये सब के सब बिखरे पड़े हुए थे मतलब इनको मिला करके पूरा भारत तो बनता था लेकिन ये सब आपस में इकठा नहीं थे जैसे वही सिच्वेशन हो गई ये कैसी जैसे जर्मनी टूटा उटा था फ्रांस टूटा हुआ था इटली टूटा हुआ था हैकि नहीं हमने वर्ल्ड हिस्ट्री में पूरा पढ़ा है कैसे की इटली को यूनाइट किया गया जर्मनी को यूनाइट किया गया विस्मार्क का क्या रोल था है कि ने तो वैसे ही भारत कितनी टुक्रोम तूटा हुआ था पाच्सो बावन प्रिंसली स्टेट्स यह ना कई बार examiner's बूझते हैं करें अच्छछ बताओ जब देश आजाद हुआ तो कितने कितने प्रिंसली स्टेट्स तो अमूमन बोल देने का 500 से अधिक क्योंकि कहीं कहीं 552 देता है कहीं कहीं 556 देता है ठीक है तो कितना क्या देने का साड़े 500 से अधिक जब हमारे ही पास पूरा एक्जेक्ट डेटा नहीं है मतलब कि का 552 है या 556 है तो हम भी वही जवाब देते हैं कि साड़े 500 से अधिक है अगी नहीं अब देखो अब इतने प्रिंसली स्टेट्स हैं अब इन सब को भारत अगर बनाना है तो हमें इन सब को क्या करना पड़ेगा यूनाइट करना पड़ेगा ताकि सब के ऊपर एक ही रूल लगे एक ही गौवर्मेंट हो एक ही नियम कानून हो है ना तब इस भारत को एक करने की जिम्हेदारी या यूनाइट करने की जिम्हेदारी उस वक्त के जो गृह मन्तरी थे सर्दार पटेल को दिया गया सरदार पटेल किसे दिया गया सरदार पटेल क्योंकि सरदार पटेल ने भारत को एक करने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी इसलिए इन्हें इंडिया का बिस्मार्क कहा जाता है क्या अब ये दिमाग में कन्फूजन रहेगा कि अच्छा इन्हें बिस्मार्क क्यों कहा जाता है बिस्मार्क ठीक है पताओ बिस्मार्क ने किसे यूनाइट किया था किस देश को यूनाइट किया था जर्मनी को ठीक है तो कि जो जर्मनी में सद्लियों पहले हो चुका था वही अब भारत में हो रहा था है कि नहीं इसलिए कई बार इंटर्विव में पूछते हैं कि सरदार पटेल को विसमार्क ओफ इंडिया क्यों कहा जाता है तो तुम्हें वो इस्टोरी बैक स्टोरी पता होनी चाहिए कि भाई पहले विसमार्क था कौन उसने काम क्या किया था कि जर्मनी को किस तरीके से इंटिग्रेट किया हमने वर्ल्ड हिस्टरी में पूरा बात किया है और सरदार पटेल ने भी वही काम किया भारत को उनाइट करने में ठीक है अब देखो सरदार पटेल अकेले तो करेंगे नहीं इनको भी थोड़ी असिस्टेंट की जुरुत पड़ेगी तो सरदार पटेल को असिस्ट कर रहे थे उस वक्त के IAS ओफिसर वी पी मेनन वी पी मेनन ठीक है? वी पी मेनन और उस वक्त के जो आखरी वो थे गवर्नर जनरल थे, क्योंकि अब जब देश आजाद हुआ तो फिर से गवर्नर जनरल का पोस्ट लाया जाएगा है न? हाँ, तो आखरी वाइसराय कहलो या गवर्नर जनरल कहलो पहले, मतला आजादी के बाद पहले जो गवर्नर जनरल थे यही बने इन्हें ही बना गया उसके बाद आखरी जो वाइसराय थे यही थे, इनका नाम था माउंट बैटन माउंट बैटन, ठीक है? तो देखो जब कभी भी बात आएगी भारत को यूनाइट करने में कितने लोगों का योगदान था? तो यह तीनों नामे इतना क्लियर था? अब देखो सरदार पटेल ने देश के अधिकतर जितने भी राज थे जितने भी प्रिंसली स्टेट थे उन सबको उन्होंने मिला लिया था लेकिन इसमें क्योंकि जब अंग्रेज जा रहे थे तो उन्होंने एक कंडिशन रखी थी जो भी स्टेट है, अगर वो पाकिस्तान के साथ मिलना चाहता है, तो पाकिस्तान के साथ मिल सकता है, और भारत के साथ मिल सकता है। तो यहां पर जो सर्दार पटेल थे वो 539 जो स्टेट थे उनको मिला चुके थे तीन स्टेट थे जो मिलना नहीं चाहते थे जिसमें से एक था हैदराबाद हैदराबाद बहुत बड़ा था है हैदराबाद दूसरा यह जूनागर और तीसरे थे जम्मु कस्मीर जम्मु कस्मीर जम्मु कस्मीर अब देखो जो हैदराबाद का राजा था यहां का राजा क्या कहता था भाई मैं पाकिस्तान के साथ मिलूँगा मैं पाकिस्तान के साथ मिलूँगा इसके पास सोनी की कोई कमी नहीं थी भरमार था कोहिनूर हीरा यहीं से निकला हुआ था है क कैसे यह यहां पर जाकर के मिल जाएगा पाकिस्तान में अगर पाकिस्तान में मिलेगा तो इतना बड़ा देश है देश में क्या अलग से डिविजन करना पड़ेगा यहां से अगर पाकिस्तान मतलब किसी को आना है तो यह कैसे समुदर के जरी आएगा यहां से जाएगा वह दो तरीके से बात करते थे पहले हैं एक हात में अपना गाजर रखते थे किसी को प्यार से समझाते थे कि कोई नहीं मानता तो फ्यर डंडा रखते थे और उसे दंडे से समझाते थे लेकिन नवाब मानने के राजी नहीं तो सादार पटल ने एक काम किया उन्हों को अच्छा बताते हैं उन्होंने आर्मी को पुलिस की वर्दी पैना करके भेज दिया कहां उसको घेरने के लिए जाओ उसको घेरो पीटो और उस हैदराबाद को पूरी तरीके से भारत में मिलाओ अनेकसेशन पर साइन करवाओ अब जैसे ही यहाँ आर्मी आई पुलिस की वर्दी पैनके इसने कॉल किसे किया जिन्ना को जिन्ना को कॉल किया अब जिन्ना ने यह मुद्धा कहां पर उठाया वहां यूएणो में यूएणो कॉल किया क्योंकि जो अंग्रेज थे जैसराइज नहीं करेगा अब यूएणो से फिर से प्रेशर आया उस वक्त को जो प्रदार मंत्री रह पंडित जवाल्लाल को अब पंडित जवाल्लाल ने किस से पूछा सरदार पटेल से कि आपने आर्मी भेजी है तो उन्होंने का आर्मी नहीं पुलीस है पुलीस भेज चलाया था झा। ऑप्रेशन पोलो उप्रेशन तो यह उप्रेशन यॢप अधना कि अप्रिशन पोलो कि कपुर सब्सक्राइगा था किसले ध्युदक waarगा था तो हैसरा बाद को हैद्राबाद को भारस से मिलाने के लिए जो अप्रेशन चलाया गया उस उसी का naam क्या था पुलीस इन्वाल्व थी, मिलिटरी इन्वाल्व थी, इतना क्लियर हो गया, आप देखो, अब यह मिल गया कौन, है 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 धराबाद मिल गया, अब जिन्ना तो तर पड़ाने लगा, जिन्ना कहेगा मेरा यह कितना बड़ा स्टेड चला गया, प्र जिन्ना ने जो जुनागर जुनागर यह गुजरात वाला इरिया जुनागर, जुनागर का जो नवाप था, उसको जिन्ना ने चड़ाया, और कहा कि देखो, यह तुम एकदम हमारे पास ही हो, आजाओ, हमसे मिल जाओ, और हम तुम्हें अपने यहां का जो है, फानेंस मिनिस्टर बना देंगे, यहा यहां का जो नवाप था, वो था मुसल्मान, ठीक है, मुसलिम था, और यहां पर जो जन्ता थी, पब्लिक, वो हिंदू थी, ठीक है, हिंदू थी, यहां का जो नवाप था, उसको न, कुट्टे रखने का बहुत सौक था, उसको अपनी पतनी से जादा प्यारे कुट्टे तो यहां पर जब सरदार पटल गये वह भी कहने लगा कि नहीं हम तो जो है कि से मिलेंगे पाकिस्तान से मिलेंगे सरदार पटल ने बोला अच्छा कि पाकिस्तान से मिलेगा रुख जा वहां की जनता को उन्हों ने बुलाया और कहा कि आप किसके साथ रहना चाहते हैं भारत के साथ रहना चाहते हैं या पाकिस्तान के साथ तो वहां की जनता ने कहा कि हम भारत के साथ रहना चाहते हैं और फ जुनागड को भारत में कैसे मिला गया तो जनमत संग्रह जनमत संग्रह जिसको कते हैं रेफरेंडम क्या कते हैं रेफरेंडम ठीक है रेफरेंडम यानि जनता से आगरह किया गया उनसे पूछा गया उनसे वोटिंग करवाई गई और जनता ने वोटिंग किसके पक्ष में डाला इंडिया के पक्ष में और जो जूनागर था किसका भाग हो गया इंडिया का भाग हो गया ठीक है तो दो ची ऑप्रेशन पोलो मत भूलो ऑप्रेशन फोलो ठीक है और जूनागर को कैसे मिलाया भारत में मैं रेटरेंड़म करां करते अब बात थी यह जम्मू कश्मीर की जम्मू कश्मीर जो था यह भारत का ताज था ठीक है कहते हैं कि अगर तुम्हें स्विजडर लएंड जाना है सुरुजडर लिन्ड जाना है सुष्जर लएंड जाने जाना जाना है तुम जम्मुकस्मीर चले जाओ यह फोटो देखते हैं लगो यह जमु कस्मीर के राजा कौन थे हरी सिंग आखरी डोंगरा सा सकते हैं यहां कहेंगा कौन सी डानिस्टी राज किया करती थी इस पर डोंगरा दोंगरा आकरी दोंगरा सा सकते कौन राजा हरी सिंग राजा हरी सिंग बहुत बेवकूप इंसान थे अब ये क्या कह रहे थे कि हम इस जम्मु कस्मीर को जन्नत बनाएंगे एक दूसरा देश बनाएंगे और इनका जो मंत्री था इसका राजा हरी सिंग का उसका नाम था एकदम चलाक आदमी था ठीक है से अब्दुला सोच रहा था कि राजा हरी सिंग अब जी चुके हैं थोड़ा बहुत समय बचा हुआ है इससे अलग देश बनवा लूँगा और इनका फाइल निप्टाने के बाद यहां पर पूरा राज मैं करूंगा अपना और फिर जाकर के दिरे से किस्ते मिल जाओंगा पाकिस्तान के साथ मिल जाओंगा ठीक है तो जब गय पटेल साहब वहां पर तो इन्होंने पहले मना कर दिया उन्हों का कि हम नहीं हम नहीं मिलना चाहते हम स्वतंत्राना चाहते हैं लेकिन समस्य यह थी आप देखो यह जो जम्मू कस्मीर ह आजा थे वो थे हिंदू लेकिन यहां की जो पब्लिक थी वो थी मुसलिम पब्लिक को थी मुसलिम तो जो पाकिस्तान था जिन्ना था यहां के लोगों को अल्ला हुआकबर करके या अल्ला या अल्ला करके उन्हें क्या करने की कोशिस करा था उकसाने कोशिस करा था और पाकि लोग तुम्हें जीदेंगे लिंther करेंगे ऐसे इसे इसी वाते करके वह को मिला नचार रहा था पाकीस्तान में अदल्प कषह को लेकिन वही चीज यहां पर यह थे पर के यह बात समहमें नहीं आ रहे थी जैसा रहा थे वह किर değildi रहना चाहते हैं जो है इन्हों ने पठल साब ने का ठीक है कोई वाद नहीं आप देख लीजिए जैसा रहना है आप अपना समझ के बता दीजिएगा लेकिन जब राजा हरी सिंग के पास पाकिस्तानिया है तो भी उन्होंने भी उनसे मना कर दिया अब पाकिस्तानियों ने चली चाल पाकिस्तानियों ने यहां से अपने कबाईली को भेज दिया मतलब कि अपने ही आर्मी को जो है अपना वो सब आतंगवादियों का कपड़ा दे करके हथियाल लेकर के कहां बेज दिया जम्मु कस्मीर पर अटेक करने के लिए और जम्मु कस्मीर पर वो लोग काफी अंदर तक घुजगे और जहां तक गए वो पूरा कपूरा क्या करने लगे वहां पर लोगों को मारने लगे, ब्लड सेडिंग करने लगे, महिलाओं का रेप करने लगे, और इस बात की भन किसको जाती है, हरी सिंग को, जब हरी सिंग को जाती है, तो हरी सिंग भागे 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 कहा, आएंगे, दिल्ली आएंगे, और दिल्ली में किस से मिलेंगे, तो पंडी जवालाल नहरू से पंडी जवालाल नहरू से कहते हैं कि साफ बचा लीजी हमें हमारा पर्जीष की परीवार खत्रे में पूरा की कि जमर की के निया है क्छुमु काश्मीर खत्रे में है तो who U suchente ये योफह आगी के काम पेट्ध साह।ा ने कंहुत है उसको स्वतंत्र देश चाहिए, खुद का जो की राज बनाना है, तो जब खुद का राज बनाने की अवकात अगर रखते हो, तो जा के अपने राज की रच्छा भी करो फिर, तो बुला कौन हरी सिंग की, अरे महराज ऐसा मत कीजिये, मेरे बीबी बच्चों को मार देंगे, आप आर्मी भेजिये, तो पटेल साब ने कहा के ठीक है, हम आर्मी भेजेंगे, कोई दिक्कर ने, लेकिन पहले साइन करो, इस पर एनेक्सेशन पर, विलय पत्र पर, विलय पत्र पर साइन करो, कि जम्मु कस्मीर की सरहदे हैं, वो भारत की सरहदे हैं, जम्मु कस्मीर भा अपने मंत्री को देता हूं कि उसको ज्यादा आइडिया है अब यही गलती इसने करी अब यह सेख अब्दुल्ला ने कहा कि ठीक है हम मिलेंगे भारत से लेकिन हमारी कुछ सर्ते रहेंगी कि जम्मु कश्मीर में भारत का जो शासन होगा वो लागू नहीं होगा आर्मी उनक स्वारा कॉंस्ट्यूचन खुदका रहेगा तो सदार प्रेल ने खाया कि एक बार मिलो तुम बाद में क्या करना हो हम देख रहेंगे तो सदार प्रेल ने कहा कि चलो साइन करो अनेक्सेशन पर तब एक विले पत्र पर साइन होता है कब 26 अक्टूबर 1947 को 26 अक्टूबर 1947 क्या साइन होता है विले पत्र विले पत्र पर साइन कब होता है 26 अक्टूबर 1947 को 26 अक्टूबर 1947 को लेकिन जब तक यह चीज होती है तब तक तब तक जो पाकिस्तानी थे यह काफी अंदर तक भूश चुके और इतना एरिया लोग मैं अंदर आ अप्रोच कर रहे तब तक यहाँ पर जाने के लिए कौन जाएगी तो आर्मी को भीजने के लिए किसी को कमांड सभालने के लिए के लिए देना होगा तो हमारे आर्मी में ब्रीगेडियर के ब्रिगेडियर उस्मानि कौं थे हैं.. ब्रिगेडियर ब्रिगेडियर इस्मानी बालूच मथलग को यहां से बिवलॉग करते थे तो यहीं इय्यूचिब Hampshire आर्मी ची बना देंगे तो ब्रिगिडेर उस्मानी ने कहा कि जब मैं भारती असेना में डिपलाई हो रहा था सामील हो रहा था तब मैंने भारत माता की प्रोटेक्शन करने की कसम काई थी भारत के कितने पुकड़े हो जाएंगे मैं उस चीज को नहीं ध्यान में रखूंग यह बात करके उन्हों ने इन्दन आर्मी को ही जॉइन रखा और भारत में ही रहे और जो सदार पटल थे वो किसी भी इंसान को उसके करेक्टर देख करके पहचान लेते थे कि यह इंसान काबिल है या नहीं है उन्होंने इस जो मुझाहिद्दीन थे या जो भी कि इस ब्रिगेडियर उस्मानी इन्होंने गया गया यह लेकर करके और अपने सेना को अपनी सेना को लेकर के गया यह और जम्मु कस्मीर में जहां पर यह आतंकवादी जहां तक आये हुए थे उससे आगे एक इन्च वह आतंकवादी बढ़ नहीं पाए ठीक है वहां पर इन्होंने रोक दिया जितने आतंकवादी थे उन सब इधर से भी गोला भार उस्मानी है और यहां से गोला बारू दा रहा है तो जैसे पर आते हैं एक गोला करके इहींपर गर जाता है अब niet पर कि सर आपको जो है डर नहीं लगता है उन्होंने काया कि ब्रिगेडियर की जो इज्जत है वो तो दुस्मन के बारूद भी करते हैं तो मुझे डर किस बात का है लेकिन ऐसे ही लड़ाई में जो लड़ाई हो रही थी एक गोला सीधा आता है उनके सीने पर गित जाता है और ब्रिगेडियर उसमानी की मौत हो जाती है इन्होंने अकेले ही कम से कम 200 जो पाकिस्तानी आतंगवादी थे या पाकिस्तानी सोल्जर के हैं उन सबको मार दिया था सवन्म्या इन्हें नौशेरा का शेर कहा जाता था उन समझ मैं तो ब्रिगेडियर उसमानी को क्या का जाता था नौशेरा का शेर लायन औप दी नौशेरा इतना स्टोरी समझ मैं बहुत बड़ी में देखो ये सारा का सारा जब चीज हुआ जैसे इनका मंतरी था कौन शेख अब्दुल्ला शेख अब्दुल्ला नहीं वहाँ के Constitution में Article 370 जुडवाया, 35A जुडवाया, ठीक है, और ओ Article 370, 2019 में किस तरीके से उसे हटा दिया गया, रिमूव कर दिया गया, ये स्टोरी तो हम सब जानते हैं, जब तक ये देश आजाद हुआ था, 1947 से ले करके, 1947 से ले करके, 370 हटने तक, इन ही की फैमिली पूरी वहाँ पर राज कर रही थी, इतना पिक्चर क्लियर हुआ किस तरीके से हमारा जो देश था वो आजादी के बाद कितने टुकडों में बटा हुआ था उसे एक करने की जिम्हेदारी किसकी थी विसमार्क सरदार पटल को क्यों कहा जाता है कब जूनागड को कैसे इंडिया में मिलाए गया हैदराबाद को कैसे मिलाए गया जम्मू कस्मीर को कि क्या स्टोरी थी यह सारी स्टोरी क्लियर हो गई कोई दिक्कट कहीं ठीक है तो बताओ मियानमार को भारत से कब अलग किया गया नाइन्टीन थर्टी फाइव में भारत जब आजाद हुआ तो उसे कितने स्टेट्स में डिवाइड किया गया था लाइक A B C D ऐसे में या कोई पर्टिकुलर नमबर था चार कौन कौन से A B C D A में किस स्टेट को रखा गया था ब्रिटिस प्रोवियंस को B में प्रिंसली स्टेट थे C में कमिशनरी स्टेट्स जो लार्ज सिटी थे ठीक है लार्ज सिटी थे कमिशनरी स्टेट्स और D में यूनियन टरिटरी को यूनियन टरिटरी को देखो यह जो मैं A B C D बता रहा हूँ ठीक है इन सब को ऐसे ही याद अठना क्योंकि बाद हमारे कॉंस्ट्यूशन में एक अलग से सक्षन ही था B स्टेट के बारे में और वो B स्टेट को अब रिमूव कर दिया गया तो वो पार्ट भी हमारे कॉंस्ट्यूशन से रिमूव हो गया तो जब मैं आगे बताऊंगा कि देखो ये वाला पार्ट है इसमें B स्टेट की चर्चा थी तो ये मत पूछना कि अच्छा B स्टेट क्या है सम्झा तो B स्टेट कुछ नहीं यही वाले सब राजे थे जिनको अलग-अलग पार्ट में रखा गया था A में ब्रिटिस प्रोवियंस B में प्रिंसली स्टेट राजे रजवाडे क्योंकि राजे रजवाडे खतम हो गए अब राजे रजवाडे जब खतम हो गए तो B स्टेट रहना चाहिए कि रहना चाहिए और नहीं रहना चाहिए नहीं रहना चाहिए वाज के लिए इतना रखते हैं बाकी स्टोरी हम नेक्स लेक्चर में देखेंगे